हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sonu online Guru में। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Platelets बढ़ाने के उपाय। Platelets बढ़ाने के लिए खाने में क्या खाना चाहिए, Platelets बढ़ाने के घरेलू उपाय आप लोगों को इस वीडियो में देखने को मिल जाएंगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और इस समय dengue बीमारी बहुत तेज़ी से फैल रहा है और dengue बीमारी मनुष्य के platelets को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। मनुष्य का platelets यदि ज़रूरत से ज़्यादा कम हो जाए तो मनुष्य की मृत्यु भी हो सकती है। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है दोस्तों। वीडियो को बिना स्किप किए हुए आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा और यदि वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे ऐसे ही इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल वीडियोज आप लोगों को हमेशा हमारे चैनल पर देखने को मिलती रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जानेंगे कि Platelets होता क्या है। Platelets के बारे में सरल रूप से समझा जाए तो कह सकते हैं कि यह ऐसी कोशिकाएं होती हैं जो रक्त को बहने से रोकती हैं। शरीर में किसी चोट या अन्य कारण से रक्तवाहिका से रक्तस्राव होने पर Platelets के द्वारा ही खून को रोकने का कार्य किया जाता है। मुख्यतः Platelets की कमी समस्या का कारण बनती है। तो चलिए वो घरेलू उपाय कौन कौन से हैं जान लेते हैं, जिसकी सहायता से हम लोग घर पर ही अपनी Platelets काउंट को आसानी से इंक्रीज कर सकते हैं। तो सबसे पहला नंबर आता है आंवला का। आंवला एक लोकप्रिय आयुर्वेदिक दवा है जो Platelets की गिनती को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आंवला में विटामिन सी Platelets के उत्पादन को बढ़ाने और आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने में मदद कर सकता है। इसके लिए रोज़ सुबह खाली पेट 3 से 4 आंवले का सेवन करना होता है। नेक्स्ट है वीट ग्रास। वीट ग्रास क्या होता है, आइए जानते हैं। वीट ग्रास Platelets गिनती बढ़ाने में फ़ायदेमंद हो सकता है। वास्तव में यह हीमोग्लोबिन, लाल रक्त कोशिका, कुल सफ़ेद रक्त कोशिका और यहाँ पर भिन्न सफ़ेद रक्त कोशिकाओं की मात्रा में महत्वपूर्ण वृद्धि का उत्पादन कर सकता है। यह इसलिए होता है क्योंकि वीट ग्रास मानव रक्त में हीमोग्लोबिन अणु के समान लगभग एक आणविक संरचना के साथ क्लोरोफिल में उच्च होता है। बस थोड़े से नींबू के रस के साथ आधा कप वीट ग्रास जूस के साथ मिलाकर आपको पीना होता है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट उपाय है तिल के तेल का इस्तेमाल। यह cold pressed oil platelets count की संख्या बढ़ाने में लाभदायक है। तिल के तेल में ऐसा गुण होता है जो platelets लेवल को प्राकृतिक रूप से बढ़ा सकता है। इससे बॉडी में फ्री एलिमेंट क्षति, सूजन कम हो जाती है और ब्लड सर्कुलेशन में सुधार होता है। दिन में 2 बार तिल के तेल के 1 से 2 बड़े चम्मच का सेवन करें। आप Platelets काउंट में वृद्धि के लिए लसिका नोड्स के क्षेत्रों में बाहरी रूप से कुछ तिल का तेल से मालिश कर सकते हैं। इसके अलावा खाना पकाने के लिए आप कोल्ड प्रेस तिल का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो चलिए यहाँ पर नेक्स्ट उपाय जानते हैं। नेक्स्ट उपाय है पिएं भरपूर पानी। ब्लड सेल्स पानी और प्रोटीन से बनी होती है, इसलिए आपको हर दिन ज़्यादा पानी पीने की सलाह दी जाती है। जब बात लो platelets count की आती है तो ठंडा पानी पीने से परहेज करें, क्योंकि यह आपके पाचन तंत्र पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकता है और शरीर पोषक तत्वों को उचित तरीके से अवशोषित नहीं कर पाता। इसके बजाय फिल्टर और प्योर पानी पिएं जो कि कमरे के टेम्परेचर पर हो। यह आपके बॉडी में अधिक ब्लड सेल्स के उत्पादन में मदद कर सकता है और अंततः platelets काउंट में सुधार होता है। नित्य रूप से कम से कम 8 से 10 गिलास पानी जरूर पीना चाहिए सबको। नेक्स्ट है नियमित व्यायाम। नियमित व्यायाम भी हम लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। नियमित व्यायाम से रक्त परिसंचरण को बढ़ावा मिलेगा, आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली में सुधार होगा और platelets में बढ़ोतरी हो सकती है। कुछ विशिष्ट अभ्यास कम platelets की गिनती के विभिन्न स्तरों को बढ़ाने में मदद करते हैं। नेक्स्ट है चुकंदर। चुकंदर तो सबके किचन में मिल जाता है। आमतौर पर चुकंदर का सेवन लोग सलाद के रूप में करते हैं। यह platelet की संख्या बढ़ाने वाले एक प्रचलित आहार के रूप में भी जानी जाती है। चुकंदर प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट और हेमोस्टैटिक तत्वों से भरपूर होने की वजह से platelets काउंट को कुछ ही दिनों में बढ़ा सकता है। यदि आप रोजाना 2-3 चम्मच चुकंदर को गाजर के साथ मिक्स करके पीते हैं तो ब्लड platelets में वृद्धि में तेजी आती है। चलिए नेक्स्ट जान लेते हैं। नेक्स्ट है पपीता। पपीता को platelets की मात्रा बढ़ाने के लिए बहुत ही लाभदायक माना जाता है। इसके फल और पत्तियां दोनों का ही इस्तेमाल से कुछ ही दिनों में platelets की मात्रा बढ़ जाता है। dengue बुखार में platelets की संख्या कम होने पर पपीता के पत्ते के रस के सेवन बहुत फायदेमंद है। पपीते के पत्तियों को आप चाय की तरह भी पी सकते हैं। इसके लिए इसे पानी में उबालकर पिएं तो इसका स्वाद ग्रीन टी की तरह लगेगा। नेक्स्ट है नारियल पानी। नारियल पानी का हम लोग इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं? देखिए, बॉडी में ब्लड platelets की संख्या को बढ़ाने के लिए नारियल का पानी बहुत लाभदायक होता है। नारियल पानी में इलेक्ट्रोलाइटिस प्रचुर मात्रा में होते हैं। इसके अलावा यह मिनरल का भी अच्छा स्रोत होने के कारण बॉडी में ब्लड platelets की कमी नहीं होने देता है, इसलिए नारियल पानी भी हम लोगों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। नेक्स्ट है कद्दू। अब कद्दू की सब्जी तो बहुत लोग खाते ही नहीं है, लेकिन कद्दू में इतने सारे फ़ायदे हैं कि आपके platelets की संख्या को बहुत आसानी से इंक्रीज कर सकता है। देखिए, कद्दू की सब्जी खाते समय हमें ये पता भी नहीं होता है कि ये platelets काउंट की वृद्धि करने वाला एक महत्वपूर्ण आहार है। विटामिन ए से समृद्ध कद्दू platelets के उचित विकास में मदद करता है। यह कोशिकाओं में मौजूदा उत्पादित प्रोटीन के स्तर को नियंत्रित करके platelets स्तर में वृद्धि करता है। नेक्स्ट है गिलोय। गिलोय का जूस ब्लड में platelets को बढ़ाने में कारगर है। dengue की बीमारी के दौरान नियमित रूप से इसे लें तो इससे ब्लड platelet बढ़ने लगती है और इससे आपकी प्रतिरोधी क्षमता मजबूत होती है। इसके लिए 2 चुटकी गिलोय के अर्क को 1 चम्मच शहद के साथ दिन में 2 बार लेना होता है। नेक्स्ट है पालक। पालक विटामिन के का एक अच्छा स्रोत है और अक्सर कम platelets विकार के इलाज में मदद करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। विटामिन के सही तरीके से होने वाली ब्लड क्लाटिंग के लिए आवश्यक है। इस तरह से यह बहुत अधिक ब्लीडिंग के खतरे को कम करता है। 2 कप पानी में 4 से 5 ताज़ा पालक के पत्ते को डालकर कुछ मिनट के लिए उबाल लें। इसे ठंडा होने के लिए रख दें। इसके बाद इसमें आधा गिलास टमाटर मिलाकर इसे दिन में 3 बार पिएं तो ये आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। अब तो ये थे हमारे घरेलू उपाय जिसकी सहायता से हम लोग बहुत ही आसानी से घर पर ही platelets की मात्रा को इंक्रीज कर सकते हैं। अब आइए यहाँ पर हम लोग और कुछ जानते हैं। आमतौर पर शरीर में नॉर्मल platelets count 1,50,000 से 4,50,000 platelets प्रति माइक्रोलीटर खून में होता है। यदि platelets की संख्या 1,50,000 से कम है तो इस स्थिति को थ्रोम्बोसाइटोपेनिया के नाम से जानते हैं और यदि platelets की संख्या 4,50,000 से ज़्यादा है तो यह स्थिति थ्रोम्बोसाइटोसिस कहलाती है। नेक्स्ट देखते हैं, इससे कम या ज़्यादा, इससे कम या ज़्यादा मतलब कि 1,50,000 से कम या 4,50,000 से ज़्यादा, इससे कम या ज़्यादा platelets होना हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। लो रेंज प्रति माइक्रोलीटर खून में 1.5 लाख से कम platelets होना लो रेंज यानी platelets की कमी होती है। 20,000 से कम platelets की संख्या जानलेवा हो सकती है। तो हमारी जानकारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching friend, bye bye.